नमस्कार मैं हूँ सेचन भारतियो और आप देख रहे हैं बरेली लाइव हम हरवार आपकी मुलाकात कराते हैं बरेली शहर के कुछ ऐसे चुनिंदा लोगों से जिन्होंने अपने अपने छेत्र में एक मुकाम हासिल किया है आज भी हम एक ऐसी शक्सित के साथ बैठे हुए हैं जिनका नाम है डॉक्टर अपूर्वा महिश्वरी जो कि इस बरेली शहर के बहुत ही गड़मान और बहुत ही मशूर हड़ी रोग विशेशक डॉक्टर पिमेन महिश्वरी जी की सुपुत्री है इन्होंने हाली में एक नीट पीजी परिक्षा में 143 मी रैंक प्राप्त किये ये रैंक बहुत मेहनत के बाद बहुत जद्दो जहद के बाद आती है आईए इन से चर्चा करते हैं और जानते हैं कि इस मुकाम तक पहुचने के लिए इन्होंने कितनी मेहनत की, इनकी भविश्की क्या योजना है, क्या प्लानिंग है और किस तरह से यह डॉक्टरी सेवा में जाकर अपने पिताजी की तरह इस छेत में अपना नाम रशन करेंगे और समासेवा का कार करेंगे अबुर्ण बहुत-बहुत स्वागत है आपका बरी लाहम है मुलते इस स्वाली यहीं है कि इस रेंग नीत-UG वैहले अपने बहुत सुनाइम, क्या दिफरेंस होता है, और य किस रियक तरहिक है? तो NEET UG के थू हम MBBS में एंटर करते हैं MBBS जो है वो लगभग पात साल का होता है चार साल जिसमें हमारी पढ़ाई होती है और एक साल इंटर्णशिप होती है जिसमें हमें ट्रेनिंग मिलती है कि अस्पताल में क्या-क्या होता है क्या-क्या प्रोसीजर होते हैं तो वो हमें सिखाया जाता है और उसके बाद पोस्ट ग्राजुएशन का एक्जाम होता है जिसे हम NEET PG कहते हैं उसके थू हम या तो MD या MS करते हैं MD यानि की डॉक्टर ओफ मेडिसन जिसमें की जो लोग दवाईयां देते हैं उससे उपचार करते हैं वो आते हैं और MS यानि की जो सर्जन बनते हैं जैसे की और्थो हो गया, जेनरल सर्जरी हो गई, गाईनी हो गई उन सबको MS की डिग्री मिलती है तो NEET PG एक एक एक्जाम है अजया पूरबाद जैसे बरेली शहर है, बरेली चिक इसा का गड़ का जाता है पिताजी स्वय में ऐक बहुत अच्य चिकिसक है बरेली शहर में तमाम होस्पिटल्स हैं जहानों की चिकिसक होती है हम लोग बरेली आ अगर हम यह सोचें तो हमें हमेशा से यह लगता रहा कि बरेली में हॉस्पिटल से बहुत हैं लेकिन कही ना कही यह चीज हम से चूक रही थी कि कही ना कही चिकिसा की शिक्षा जो है यह मेडिकल एजुकेशन जिसे हम कहेंगे उसमें कुछ गमी है तो आपको क्या लगता है कि अब मेडिकल एजुकेशन जो बरेली के अंदर चल रही है और जिस तरह से भार लोग उसमें जा के पढ़ने जा रहे हैं तो इसका फील्ड कितना उजवल है मतलब क्या-क्या चीज़ें इसमें हम आगे चल कर इसकी फील्ड में जा सकते हैं और कैस से आयुरवेदिक कॉलेज हैं होमेडिक कॉलेज हैं नर्सिंग कॉलेज हैं तो बिलकुल बरेली सिर्फ एक मेडिकल हब नहीं एक मेडिकल एजुकेशन का भी हब है और जैसे जैसे टेकनोलोजी बढ़ रही है मेडिसन में भी उसका बहुत उपयोग होने लगा है जैसे कि अर्टिफिशल इंटेलिजेंस हो गया रोबोटिक सर्जरी हो गया तो बिलकुल आने वाला फ्यूचर बहुत ब्राइट है मेडिसन का जो जो इस्टुएंट्स हैं उनको क्या कहना चाहोगे आपकी किस तरीके से उन्हें इस तरहें की नीट यूजी और नीट पीजी की तै जरने हम स्टैंटर्ड टेक्स्ट बुक बोलते हैं उनका अपने Mbbs में पढ़ना बहुत जरूरी है तो ये सब करना बहुत जरूरी है और ये exam clear करने के लिए लगभग 10-12 घंटे पढ़ना अनिवार रहे है पढ़ना ही पढ़ेगा और आप confidence रखिए अपना एक honest attempt दीजिए बिल्कुल सारे exams clear होंगे जैसे कोई बच्चा है जैसे medical field में अपना career मनाना है सपोर्ज उसने NEET UG कॉलिफाई किया अब उसको step by step थोड़ा सा गाइड कर दिये कि किस तरीके से वो इस फील्ड में आगे बिना डरे, बिना सहमे और एक सिंबलर चाल से चल कर वो अपने लक्षप तक पहुश सके जब आप NEET UG क्लियर करते हैं उसके बाद आप कॉलेज में इंटरी लेते हैं चार साल का अपकी पढ़ाई होती है और इसके बाद एक साल की इंटर्शिप होती है तो पहले सही पहले दिन सही आप पहले तो आपी सोचे कि आप डॉक्टर क्यू बन रहे हैं आप मरीजों की सेवा करने के लिए बन रहे हैं तो वह थौट आपके दिमाग में हमेशा होना चाहिए कि मैं जिसकी भी सेवा करूँ अपना बेस्ट दे पाऊं तो उसके लिए अपनी किताबे पढ़ना अपने मरीजों से सीखना बहुत ज़रूरी है तो उस पे पूरा फुल फोकस होना चाहिए कि मैं अपनी पढ़ाई अच्छे से करूँ और जो भी मरीज में देखूँ उससे बात कैसे कर नहीं है उसको उपचार कैसे होता है अच्छे से सीखूँ और फिर वही जितना भी सीखा चार सालों में अपनी इंटर्णशिप किट समय जब आप मरीजों पर काम करना शुरू कर देते हैं आपको अपकी डिग्री मिल जाती है फाइनल यर पास कर लेते हैं वहां पर भी अपना पूरा मन लगाएं सीखें डेडिकेटेड काम करें वापस आपके उसकी पढ़ाई करें और वह सबसे आप फिर नीटपीजी के परीक्षक करें और फिर आगे चा के अपनी ब्रांच सेलेक्ट करें तो यह मेरी किस तरह कि हम इसमें बुकिश नॉलिज ले सकते हैं आज का समय इंटरनेट का यूग है तो हमें बहुत सारी चीज़े अविलेबल हैं उस पर लेकिन कुछ दिख भीमित करने वाली चीज़े भी नेट पर मौजूद हैं किस तरह के बुक्स हम चुनें किस तरह के हम इंटरनेट से जो पढ़ाई करनी हैं जो नॉलिज लेनी हैं जो डोकुमेंट्स लेने या जो चीज़े लेनी हैं वो कैसे ले इसके विशे में थोड़ा सा बताई क्योंकि जनरली बच्चे भटक जाते हैं वो कहीं कोचिंग तो करते हैं या कहीं पढ़ते हैं लेकिन जब स्वय में स्टड़ी करने बैठते हैं तो कुछ गलत दिशा में चले आता हैं उसको कैसे हम क्लियर चीज कैसे लेकर पहले तुम्हें वही कहूंगी कि अपनी जो भी आपकी कॉलेज हैं वाग कितावे पढ़ आप सबसे सादा सीखते हैं तो ऐसा ना करें अपनी पढ़ाई बिल्कुल शिद्दत से करें और इंटरनेट दोनों ही चीजे देता है आपको अच्छी बाते भी सिखाते हैं और आप अपना मार्क भी खो सकते हैं तो बहुत सारी एप्स हैं जिसमें पढ़ाई कराई जाती और बस यह मुझे जो लगता है कि पढ़ाई को कभी भी एक सैक्रिफाइज नहीं समझना चाहिए यह आप एक तरीका है आप अपना करियर बिल्ड करें तो आप कुछ पीछे नहीं चूट रहे हैं वो मस्ती मजा मस्ती का समय बाद में भी आ सकता है लेकिन जो आपका आपक सबूस है और किस तरह स्पोकस हो किस तरह स्तारी की तिरी का अपने टारी करी anticipated कि मुझे एक अच्छी सीट नहीं निकालनी है अपनी आपनी मन चाहिए ब्रांच निकालनी निकालनी कि कि ब्रांच बहुत आपका ऩशाइड करता और आगे चलने वाश का तो मैं ज 1400 किस्तमा कि अजीन थो आज रेंक, में अपना रांण को, क्या मेन गाईडलाइन कौन सी थी, कौनसी तो अपन्सी मंढ्र था, तो हम पर एक अलग तरीके का बढ़न होता है वो बढ़न अपूरवा कैसे ले कर चली शुरू से बच्पन से और अब क्या लगता है कि उनकी जो एक्सपेटेशन का लेविल था वो वहां तक अपूरवा कितना पहुच पाई पहले तो बढ़न नहीं था हमेशा inspiration था कि बढ़ कोई क्वेशन भी नहीं संवज में आता था स्पेशली ओर्थ या गाईनी में तो मैं अपने ममी पापा को रेफर कर लेती थी तो कभी मुझे बढ़न फिल नहीं हुआ हमेशा मेरी जो पूरी फैमिली बग्राउंड वो डॉक्टर्स की है तो हमेशा इंस्पिरेशन मिली है इसुआ कभी बर्दन नहीं लगा एफ झिशा ए अब जैसे अपने इसमें आप जिली है निये बच्चों के लिए बच्चो पाइसके बाद स्टेप आई स्टेप श्टेप क्या होते ही होता है तो य। जितना होता है इसमें लगबक एसफितने मेराग सेने हुईशन लोग और 70,000 के around सारी seats हैं, जिसमें से 30,000 के around government का seat है तो पहले ये exam देना होता है, वो clear किया आपने, आपकी एक rank है अब इसमें बहुत सारी चीजे हैं, एक तो आपका rank क्या है, आपको ब्रांच कौन सी चाहिए आपको किस college से करनी है, तो कुछ बहुत प्रतिष्टिट colleges होते हैं, जैसे दिली के college है, मौला नाजाद है, लेडी हार्डिंग है, लखनौ में, किंग जॉर्ज है तो यदि आपको वो colleges चाहिए, तो आपको इस rank और अच्छी होनी चाहिए, और कुछ ऐसी branch है, जो उपर वाली ranks को मिलती है, जैसे कि ङुटाउज जो गगें, जैरल मेडिसें हो गगें, ड्रम जो सकिन वाली ranks तो इन सब को आपको साथ में लेकर देखना होते हैं, इन सब यह को साथमना है जैसे कि यह वो फिल चाहिए, और व आपको फिल करनी होती है जब फिल फिलिंग होती है, और फिर आपको बेसी बेस् artificial intelligence इस समय एरा में चाया हुआ है चारो तरफ यह और वो एक robotics कई जगे हमने यह पढ़ने में आता है कि रोबर्ट्स वगेरा भी इस पर काम कर रहे हैं medical field में काम कर रहे हैं यह चुकि नई चीजे हैं और आप लोग नए लोग हो जो इस में field में जा रहे हो इसमें क्या लगता है आपको करियर की कितनी समाबना और दूसरी बात क्या यह faithful है इन पर हम इनके मुताविक चल सकते हैं और किसी का treatment कर सकते हैं मुझे ऐसा लगता है कि यह दोनों चीजे आगे चल कर medicine का बहुत बड़ा part बनने वाली है पर एक किसी भी तरीके से इनसान को eliminate नहीं कर सकती उसकी help कर सकती है ऐसा नहीं हो सकता कि आप एक robot ही मरीज का treatment कर देगा एक doctor होगा जो robot के थूरू मरीज का treatment करेगा जो अंतर है यह है कि जो precision है और accuracy है और जो error की संभावना है अगर वो हम robotic surgery के through करेंगे तो वो कम हो जाएगी और artificial intelligence अभी मैं कहीं पढ़ रही थी कि किसी patient को कोई बिमारी थी और उन्होंने artificial intelligence से पूछा कि इनकी क्या diagnosis बन सकती है तो उसने एक list पूरा दे दिया diagnosis का और उसके through doctors ने धीरे-धीरे करें वो उस डाइग्नोसिस पर पहुच के तो AI बहुत बड़ा एक help बनेगा आगे चलके जिसे कि जो इतना knowledge का भंडार है उसमें से क्या-क्या हो सकता है वो choose करने में help करेंगा तो बिल्कुल आगे चलके इन दोनों का काफी बड़ा योगदान होने वाला है मैं यही कहूंगी कि पहले दिन से पढ़ाई कीजिए आप जब पहला सब्जेक्ट जो हम पढ़ते है वो अनाटमी होता है जिसमें कैडिवर होता है यानि कि वो बॉड़ी से सीखना होता है वहां से अपनी जो सीखना है वहां से शुरू करिए जब आप अस्पिताल जाएं कि आपको इन ही का ट्रीटमेंट करना है तो उनको उनसे बात कैसे करनी है उनमें क्या के बिमारिया होती है जाकर अपने जो भी आपको पढ़ातने है प्रोफेसर उनसे सीखिये अपनी किताबे पढ़िये और हमेशा यह सोच के करिए कि आगे चलकर आपको एक डॉक्तर बन कि आपने परिवार से क्या चीज़ सीखिए आपने संस्कारों से क्या चीज़ सीखिए आपने वातावरान से क्या चीज़ सीखिए जैसे मेरे पापप अलोगों को मोटिवेट करते हैं मुझे भी मोटिवेट करते हैं तो उनसे उनका काम देखके और उनका जो उतना सोशल बहुत कुछ सीखा और मेरी फैमिली है मैं एक डॉक्टर्स की फैमिली से आती हूं इनोंने कितना योगदान दिया है उससे बहुत कुछ सीखा और बस यही कहूंगी कि उन्हीं की तरह बन पाऊं और आगे चलकर सोसाइटी के लिए काफी कुछ कर पाऊं अपने सिटी अबरे साल के पढ़ाई करते हैं उसके बाद जाकर आप मरीजों को ठीक करते हैं उनकी दुआइं लेते हैं तो इससे सारा नोबल प्रोफेशन चाहिए कोई और होगा अब रैंक आपकी आगई अब आगे आपके कानम क्या हूंगे अब किस कैसे जाओगे किस फील में जाओगे कैस अब ही जो मैंने सोचा है कि मुझे तो मुझे ऑपटी तो काफी दिल्चपित है तो मैं रेडियोलोजी के फील में जाना चाहूंगी और आगे चल के यह चाहांगी कि कम ने चीडाफाडी फाला जो को प्रोसीजर्स होते हैं मैं ऐससा कुछ कराऊं कि एक तो लिए देते हैं ये थी अपूर्वा महिश्वरी जो हमें ये बता रहे हैं थे कि तक्रीवन थाइलाग बच्चे बैठे थे इस बाद पीजी में और उसमें से 60,000, 61,000 तक्रीवन सीटे होती हैं गौर्मेंट और प्राइवेट मिलाकर जिसमें 30,000 गौर्मेंट के सीटे होती हैं उनम और अनोखा करेंगी इसकी हमें इंतजार रहे हैं